नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे खास कार्यक्रम ज्योतिष समाधान में। मैं हूं सनी गंगासागर आपके साथ में। इस कार्यक्रम में हम हर बार अलग अलग विषयों के जरिए उनसे संबंधित जो भी समाधान है वो ज्योतिष के माध्यम से देने की कोशिश करते हैं। और इस विषय को लेकर, आज का जो विषय है उसको लेकर हमारे साथ हमारे जो खास मेहमान हैं वो भी पहुंच चुके हैं। उनका परिचय आपसे करवा दें। ज्योतिषाचार्य डॉ. एल नागेश्वर राव जी हमारे साथ मौजूद है। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका। तो चलिए कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं। तो ज्योतिष समाधान में आज का जो हमारा विषय है वो है मांगलिक दोष। हम देखते हैं कि शादी का जो एक संस्कार होता है उसमें मांगलिक दोष की बात बार बार सामने आती है और इसको लेकर बहुत से हमारे जो दर्शक थे वो ये चाहते थे कि इस पर हम बात करें और इसीलिए आज का ये विषय चुना गया है। मांगलिक दोष क्या होता है, इसके क्या उपाय हो सकते हैं, कैसे इसे दूर किया जा सकता है, इसका प्रभाव कब तक होता है और इस दोष के लिए कौन जिम्मेदार होता है, ये सभी बातें आज हम करने जा रहे हैं ताकि विवाह में, पत्रिका में जो दिक्कतें आ रही है उसको दूर किया जा सके। लेकिन जो भी हमारे दर्शक इस वक्त कार्यक्रम देख रहे हैं उनसे भी हमारी अपील है कि इस संबंध में अगर आपके कोई सवाल हो तो आप हमें स्क्रीन पर दिए हुए नंबरों पर कॉल करके इनका समाधान जान सकते हैं। आपको इसके लिए आपको अपनी जन्म तारीख बतानी होगी, साथ साथ स्थान और समय भी बताना होगा। तो नागेश्वर राव जी, सबसे पहले आपसे हम यही समझना चाहेंगे कि आखिरकार जो मंगल का दोष होता है वो क्यों होता है, मांगलिक दोष किसे कहते हैं?
बिल्कुल। हाँ, सबसे पहले तो मैं इसे दोष नहीं कहूँगा, क्योंकि हम लोग इस चैनल और कार्यक्रम के माध्यम से आम दर्शकों के मन से भ्रांतियाँ निकालने का प्रयास लगातार सतत रूप से करते रहते हैं कि ज्योतिष को लेकर लोगों के मन में जो धारणा है एक प्रकार का, जो एक नकारात्मक धारणा है, और बहुत सारे लोगों ने भी इस चीज़ों को वो कर दिया है कि हर चीज़ को लेकर जैसा हवा बना दिए हैं, तो वहाँ वैसे मैं इस बारे में भी बताना चाहूँगा कि मांगलिक कोई दोष नहीं है। होता क्या है कि हमारे ज्योतिष शास्त्र में सातवां घर है हमारा विवाह का घर है। तो जब भी किसी की पत्रिका में पहला, चौथा, सातवां, आठवां, 12वां, ये पांच घर आपके लग्न से आप काउंट करेंगे तो पहला, चौथा, सातवां, आठवां, 12वां, ये पांच घर में अगर मंगल रहता है तो मांगलिक दोष कहलाता है। दोष नहीं होता। देखिए, मंगल एक ऐसा ग्रह है जो एनर्जी का कारक है। अगर किसी की पत्रिका में मंगल कमजोर हो गया, खासकर मैंने महसूस किया कि महिलाओं के पत्रिका में तो लो बीपी के शिकार बन जाते हैं। किसी पुरुष में मंगल कमजोर पड़ गया तो कहीं ना कहीं वो उसमें एनर्जी लेवल कम हो जाता है, ब्लड कम हो जाता है। और खासकर जिनका मंगल अच्छा होता है तो चाहे आप पुलिस में जाइए, डिफेंस में, कोर्ट में, कचहरी में, जहाँ पर पावर की ज़रूरत पड़ती है, मंगल का बहुत ज़्यादा रोल है। तो मन से एक भ्रांति हमें बिल्कुल हटा लेना चाहिए और इस कार्यक्रम के माध्यम से बार बार हम अपने दर्शकों को संदेश देना चाहते हैं कि इस प्रकार की भ्रांतियों से हमें दूर रहना चाहिए। तो क्या होता है कि मंगल अगर आपकी पत्रिका में इन भावों में बैठ रहा था, मंगल की तीन दृष्टि होती है, चौथा, सातवां, आठवां, तो मंगल कहीं पर भी बैठता है तो इन भावों को देखता है, तो क्या होता है वो भाव से संबंधित चीज़ें बढ़ जाती हैं। तो इसलिए ऐसा कहा जाता है कि अगर एक की पत्रिका में मंगल इन घरों में बैठा हुआ है तो दूसरे की पत्रिका में भी, मतलब पुरुष है तो स्त्री और स्त्री है तो पुरुष, उनकी पत्रिकाओं में भी इस प्रकार का योग है तो कहीं ना कहीं उसको न्यूट्रल कर देते हैं। इससे डरने की आवश्यकता नहीं। ऐसा नहीं कि मांगलिक दोष हो गया। अक्सर हम देखते हैं कि कभी कोई आते हैं, पेरेंट्स आते हैं अपने बच्चों के लिए, और मांगलिक दोष अगर हमने कहीं बोला कि मांगलिक दोष तो बिल्कुल अरे बाप रे अब क्या होगा, मतलब ऐसा ज़्यादा डर जाते हो कि अब क्या होगा, तो ऐसा बिल्कुल चिंता मत करिए। ये मान के चलिए कि अगर आपके पत्रिका में मंगल अच्छा है तो बिल्कुल आपका बच्चा, बेटा या बेटी जो भी है, वो एक पावरफुल इंसान है, एनर्जेटिक इंसान है। अगर उसने उसको सही दिशा में कर लिया तो जीवन के हर क्षेत्र पे लाभ होगा। तो यही कहा जाता है कि 1 4 <clears throat> सामान्य भाषा में 1 4 7 8 12 इस भाव में अगर मंगल है तो आपकी पत्रिका में मांगलिक दोष है, लेकिन इसे डरने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है। जी
बिल्कुल डरने की ज़रूरत नहीं, अपने आप को सकारात्मक रखने की ज़रूरत है। और जैसे कि नागेश्वर राव जी कह रहे थे कि एक पावर का वो सिंबल है, इसलिए भी एक सकारात्मक सोच रखने की ज़रूरत है। इस वक्त एक कॉलर हमारे साथ जुड़ चुकी है, भरतपुर राजस्थान से मंजू हमारे साथ जुड़ी हुई है। मंजू जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका, पूछिए क्या सवाल है आपका।
आचार्य जी नमस्ते।
नमस्कार जी।
मैं पति के लिए जानना था, उनकी डेट ऑफ बर्थ है 3 दिसंबर 1964, सुबह 2:58 भरतपुर।
2 बजकर
58 भरतपुर।
जी भरतपुर जी।
हाँ,
प्रश्न आपका?
इनका खुद का मकान कब बनेगा गुरुजी, और क्या करना चाहिए?
अच्छा, कब मतलब नौकरी या व्यापार किस चीज़ में जानना चाह रही हैं?
व्यापार नहीं, मकान खुद का।
अच्छा, उसके लिए क्या करना चाहिए? जी जी बिल्कुल बिल्कुल। जो आपके पतिदेव की पत्रिका है उस पत्रिका में जो ग्रहों की स्थिति है, <clears throat> जो इनकी पत्रिका में जो मकान का कारक है वो अष्टम में चल दिया है, तो इस बात का संकेत मिलता है कि या तो कोई कहीं से देर से आपको मकान मिलने का इसमें संकेत मिलता है। <clears throat> मंगल भी पत्रिका में 12वें घर है और दो दो ग्रहण पत्रिका में बना हुआ है। तो जब भी पत्रिका में 11वां घर का स्वामी अगर कहीं पर भी अगर वो ग्रहण बनाता है तो ऐसी स्थिति में कोई भी चीज़ें आपको आसानी से नहीं मिलती, तो थोड़ा सा विलंब इसमें लगता है। तो इसमें एक संयोग ये बन रहा है कि अक्टूबर या नवंबर 2022 के बाद इस बात का संकेत बन रहा है कि कहीं से कोई लोन आपको लेने की संभावना दिखता है। तो 2022 के अंत में या 2023 में इस बात की अच्छी संभावना है कि 2022 अक्टूबर या नवंबर से 2 वर्ष का जो समय रहेगा, काफ़ी ज़्यादा संभावना है कि इसमें आपका कहीं ना कहीं कोई ना कोई मकान या ज़मीन हो जाएगा। वो लोन के माध्यम से होगा क्योंकि कोई ना कोई बड़ा लोन दिखाई दे रहा है, तो काफ़ी संभावना है कि आपका मकान हो जाएगा। इसमें मैं उपाय भी आपको बता देता हूँ कि इसको कैसा एक्टिवेट करें अपन।
आपकी पत्रिका के हिसाब से एक तो ग्रहण है, तो कोशिश करिएगा कि केतु की शांति आप एक बार करवा लें। केतु की शांति आप कराएंगे तो उससे आपको काफ़ी लाभ देखने को मिलेगा। और एक पत्रिका के हिसाब से हमें एक पन्ना धारण करना है, एक 3.5 से 4 कैरेट का पन्ना किसी भी बुधवार के दिन आप धारण कर लीजिएगा तो इससे भी आपको लाभ मिलेगा। तो एक तो ग्रहण का शांति कर लीजिए और एक पन्ना, क्योंकि चतुर्थ भाव का कारक ग्रह वक्री है इसीलिए थोड़ा विलंब हो रहा है, तो कोशिश करें हो सकेगा तो अगर आप इसमें आपकी पत्रिका के हिसाब से केतु और फिर दूसरा इसमें आपका गुरु का, केतु और गुरु का दो ग्रह का शांति करा लीजिए और एक पन्ना धारण कर लीजिए। आप बिल्कुल देखेंगे जहां अक्टूबर या नवंबर 2022 पार होगा और 6 से 8 महीने में आपके पास कहीं ना कहीं कोई ना कोई मकान या ज़मीन आ जाएगा। जी
चलिए, तो मंजू जी को समाधान आपने बता दिया है, लेकिन दर्शकों से हम बार बार यही अपील करेंगे कि आज का जो हमारा विषय है वो विवाह संबंधित जो मांगलिक दोष होता है उससे संबंधित विषय है, और इसलिए आपसे अनुरोध है कि अगर आप इससे संबंधित सवाल पूछेंगे तो हम हमारा जो विषय है उसको हम बेहतर तरीके से न्याय कर पाएंगे, उस दिशा में हम आगे बढ़ पाएंगे। बहरहाल एक और कॉलर हमारे साथ जुड़ चुके हैं, यलकेश जुड़े हुए हैं दुर्ग से। यलकेश जी, बहुत स्वागत है आपका, पूछिए क्या सवाल है आपका।
मेरा मुकदमा चल रहा था और मेरे को नौकरी मिली है 7 साल 4 महीने का मेरा एरियर्स बकाया है, तो ये 7 साल 4 महीने का पूरा एरियर्स मेरे को कब तक मिलेगा और पूरा मिलेगा कि नहीं?
जी, आप कृपया date of birth, birth time, birth place बताने की कृपा करें।
24/3/1962
जी, समय
और समय 5:30 बजे सूर्योदय से पहले सुबह।
सुबह 5:30।
जी।
अच्छा, जन्म स्थान आपका?
जन्म स्थान तो मेरा अंबिकापुर है और मैं अभी दुर्ग में हूँ।
जी जी, बिल्कुल बिल्कुल। मुझे ऐसा लगता है कि पहले भी हम लोगों ने आपके पत्रिका के विषय में चर्चा किया है, शायद कोर्ट केस वगैरह के बारे में आपने कभी पूछा था। बिल्कुल, जो आपकी पत्रिका है आपको कब तक मिल पाएगा, एरियस वगैरह के बारे में बोल रहे हैं, तो एक सकारात्मक संकेत आपकी पत्रिका में मिल रहा है। आने वाला 6 महीना आपके लिए काफ़ी बहुत महत्वपूर्ण है। विशेषकर आप देखेंगे कि अक्टूबर या नवंबर 2022 इस महीने के आसपास में काफ़ी संभावना है कि सितंबर से लेकर दिसंबर के बीच में और सितंबर के बाद अक्टूबर या नवंबर का जो महीना रहेगा ये काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा आपके केस से संबंधित निर्णय में। तो थोड़ा सा ध्यान रखकर आप अगर मेहनत करेंगे, प्रयास करेंगे तो कोर्ट से कोई भी निर्णय है उस बारे में काफ़ी ज़्यादा सकारात्मक का संकेत मिलता है। आपको एक दो उपाय मैं बता दे रहा हूँ, इस उपाय का पालन करेंगे तो आप इसमें ज़्यादा अच्छा आप लाभ ले पाएंगे। आपको इस पत्रिका के हिसाब से एक आपको पुखराज धारण करना है, एक पुखराज 5.5 कैरेट का पुखराज आपको धारण करना है किसी भी गुरुवार के दिन, इंडेक्स फिंगर में सीधे हाथ में आपको धारण करना है। साथ ही आपकी पत्रिका के हिसाब से इसका केतु का, राहु का और शनि का, 3 ग्रह का आप शांति करा लीजिए। केतु, राहु, शनि का शांति करा लीजिए, एक पुखराज आप धारण कर लीजिए, तो आप देखेंगे कि अक्टूबर या नवंबर आते तक कुछ बड़ा बदलाव आपको दिखाई देगा। और 2023 में, 22 में तो डाउटफुल है, लेकिन 2023 में आपका जो भी एरियस बचा हुआ है काफ़ी हद तक संभावना है, सकारात्मक संभावना है कि आपको मिल जाएगा। लेकिन थोड़ा सा 4 से 6 महीना आप बस थोड़ा इंतजार कर लीजिएगा और जो उपाय हमने बताया उसका भर पालन कर लीजिए। जी
तो उपाय का पालन करना होगा आपको। वही मंडीदीप से एक और कॉलर इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुकी है, भोपाल से निर्मला मिश्रा जी जुड़ी हुई है। निर्मला जी पूछिए, क्या सवाल है आपका?
जी प्रणाम गुरु जी, मैं अपने बेटे के बारे में पूछना चाह रही हूँ।
जी
जी, मेरे बेटे की एक तो तबीयत ठीक नहीं रहती, उसका कैरियर कैसा रहेगा और उसकी शादी कब तक होगी?
जी। डेट ऑफ बर्थ
उसका 28 जून 1996 शाम 5:47।
1996 शाम 5 बजकर,
47।
और जन्म स्थान?
मंडीदीप।
जी, आपने पहला प्रश्न किया स्वास्थ्य के बारे में, स्वास्थ्य कैसा रहेगा और शादी। जी, तो जहाँ तक आपके बच्चे की पत्रिका को देख पा रहा हूँ, स्वास्थ्य को लेकर एक पत्रिका इस बात का संकेत देता है कि एक तो संधि काल का जन्म है। संधि काल के जन्म में जब भी इस प्रकार की स्थिति रहती है तो काफ़ी ज़्यादा बॉडी का इम्यून सिस्टम काफ़ी कमज़ोर रहता है, जैसा हम ज्योतिष शास्त्र के माध्यम से देख पाएँ। तो आपके बेटे को थोड़ा सा वर्कआउट करना पड़ेगा। कोशिश करिएगा कि आपके बेटे को बोलिए कि थोड़ा सा फिजिकल एक्टिविटीज़ के ऊपर में भी थोड़ा ध्यान दें, अपने इम्यून सिस्टम को बढ़ाए। खासकर प्राणायाम इसमें बहुत बड़ी मदद करता है। तो प्राणायाम अगर वो कर सकेगा, आधा घंटा अगर डेली अगर निकाल के आधा घंटा भी कर सके, उसे काफ़ी लाभ मिलेगा। ज्योतिषीय आधार पर उपाय करना से उसमें चक्रास पे थोड़ा सा काम करना पड़ेगा, अपनी ओरा को बढ़ाना पड़ेगा। ओरा को बढ़ाने का बहुत सामान्य सा सिद्धांत रहता है कि आप क्लियर क्वार्ट्ज और एमेथिस्ट, दो बॉल्स अक्सर हम हमारा प्रोग्राम आप देखेंगे क्रिस्टल थेरेपी के ऊपर में, तो आपको लेफ्ट हैंड में वाइट क्रिस्टल यूज़ करना है, राइट हैंड में एमेथिस्ट क्रिस्टल यूज़ करना है, 7 चक्रास के क्रिस्टल बॉडी पे लगाना है और 15 से 20 मिनट अगर ये लेटे रहेंगे, ऐसा अगर आप 3 से 6 महीना करेंगे तो इनकी इम्यून सिस्टम बढ़ेगी। जब ऑरा अच्छा हो जाएगा आपका आभा मंडल, तब कोई भी किसी भी तरीके का बीमारी आपको आसानी से नहीं लग पाएगा। तो ये उपाय करिए। एक इनको पत्रिका के हिसाब से इनको एक पुखराज पहनाइएगा, इनको करीब करीब 5.5 कैरेट का पुखराज सीधे हाथ में इंडेक्स फिंगर में आप धारण कराइए। तो ये दो उपाय आप करिए, 3 से 6 महीना में आप देखेंगे कि इनके स्वास्थ्य में सुधार आएगा। और दूसरा, इनको ज़्यादा नेगेटिव मत सोचने के बोलिए। तो आपके बेटे के बारे में ऐसा लगता है कि बहुत ज़्यादा नेगेटिव चीज़ों के बारे में सोचते हैं, तो अगर एक सकारात्मक सोच रखिए, जीवन में अच्छे बुरा समय सबके साथ आता है, तो इनका भी आएगा। जहाँ तक शादी का संबंध है, शादी के बारे में पत्रिका ये दिखाता है कि छोटी छोटी चीज़ों को लेकर बार बार इनकी पत्रिका में ऐसा लगेगा कि कहीं शादी कहीं बात चल रही है और छूटेगा, इस प्रकार की स्थिति बनेगा। तो उसके लिए आप एक काम करिए, एक पुखराज जैसा हमने कहा 5.5 कैरेट का, साथ में एक पन्ना 3.5 कैरेट का, 3.5 कैरेट का पन्ना बुधवार के धारण कराइए। ऐसा अगर आप कर लेंगे तो आपको 2023 से लेकर 25 के बीच में, खासकर 24 या 25, 24 के अंत में या 25 में ज़्यादा संभावना, लेकिन 2022 में मुश्किल है।
23 में संभावना बनता है। तो 23 से 25 में, खासकर 24 आखिरी या 25, इस बीच में विवाह का योग बनता है। और जो उपाय हमने बताया इसका आप पालन कर लेंगे तो आपको हर क्षेत्र में, चाहे विवाह हो चाहे कैरियर हो, चाहे हर क्षेत्र में आपको लाभ देखने को मिलेगा।
एक और कॉलर हमारे साथ जुड़ चुके हैं, अशोक जुड़े हुए हैं उत्तराखंड से। अशोक जी, क्या सवाल है आपका, पूछिए, साथ साथ अपना डेट ऑफ बर्थ, समय और स्थान भी बताएं।
जी, मैं बेटी के बारे में पूछना चाह रहा था। उसका डेट ऑफ बर्थ है 28 जून 1994, सॉरी 95, 28 जून 1995।
समय
समय है 10:50 सुबह का 10:50।
सुबह या शाम? जी। जन्म स्थान?
और जन्म स्थान है देहरादून, उत्तराखंड।
जी। प्रश्न आपका?
प्रश्न है कि इसका वैवाहिक विवाह कब होगा, वैवाहिक जीवन कैसा रहेगा और करियर कैसा रहेगा?
जी जी ठीक है। देखिए अभी तो 95 का ही बच्चा है जो पत्रिका से संकेत मिलता है। तो पत्रिका मंगल प्रभावित है, मांगलिक पत्रिका है। आज हमारा विषय भी इसी से संबंधित है। तो थोड़ा सा मंगल का एक बार उपाय आप करा लीजिएगा। वैसे डरने की आवश्यकता नहीं है। मंगल को जब तक किसी पाप ग्रह का सहयोग नहीं मिलता, चाहे शनि या राहु, तब तक वो बहुत बड़ी दिक्कत नहीं करता है। या चंद्रमा का कई बार अगर चंद्रमा भी उससे जुड़ गया है तब भी दिक्कत करता है। तो यहाँ पर शनि का थोड़ा सा संबंध है, खाली मंगल से, जैसे कि कार्यक्रम में हम लोगों ने कहा भी कि डरने की आवश्यकता नहीं है। शनि का उपाय आपको करना होगा। शनि कहीं ना कहीं आगे जाकर विवाह में विलंब करा सकता है या दिक्कत कर सकता है। तो ऐसे स्थिति में घट या वट विवाह का प्रावधान है, उसको अगर आप विवाह के पूर्व करा लेंगे तो आप देखेंगे कि उसमें ज़्यादा दिक्कत आपको नहीं आएगी। जहाँ तक शादी के बारे में आपने पूछा है तो आने वाला 23 से 25 के बीच में इस बात का संकेत मिलता है कि विवाह का संयोग बन रहा है। 23 से 25 के बीच में लगभग लगभग संयोग बन रहा है। आप एक काम करिएगा, एक 5.5 कैरेट का पुखराज इंडेक्स फिंगर में आप धारण करा दीजिए, उससे आपको लाभ मिलेगा। साथ ही एक माणक पहना दीजिएगा, 5.5 कैरेट का माणक। माणक को पहनाना रविवार के दिन प्रातः 6 से 8 के बीच में रिंग फिंगर में, पुखराज को पहनाना इंडेक्स फिंगर में तर्जनी में सुबह 6 से 8 के बीच में गुरुवार के दिन। ये दो रत्न आप धारण करा दीजिए। शनि और राहु का शांति किसी पंडित जी आचार्य जी के माध्यम से कर लीजिए, तो उसमें आप देखेंगे कि जो शादी है, कैरियर है, हर क्षेत्र में आपको लाभ मिलेगा और आने वाला 4 से 6 महीने बाद का समय रहेगा, काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव रहेगा। जी।
एक और कॉलर इस वक्त जुड़ चुके हैं, आनंद हमारे साथ जुड़े हुए हैं रायपुर से। आनंद, क्या सवाल है आपका?
सर मैं ये जानना चाहता हूँ, मेरा जन्म तिथि 1/10/1975।
जी।
मैं रायपुर से बोल रहा हूँ सर।
समय
सर मेरा एक मकान है सर।
समान समय आपका
समय सुबह का 10 के अंदर है सर, 10-11 के अंदर।
कोई दिक्कत नहीं, बताइए प्रश्न आपका।
सर मेरा एक मकान है, तो उस मकान के पीछे एक बहुत बड़ा सा मतलब पीपल का पेड़ हो गया सर, तो मैं उससे बेच रहा हूँ सर, तो लेने के लिए भी एग्री है, रेट वेट तय हो गया सर, पर उनका कहना ये है कि वो पेड़ को काट नहीं सकता हूँ बोल रहे हैं सर खरीदार, और मैं भी काट नहीं सकता सर पीपल का पेड़ को।
हम्म हम्म
तो सर मेरे को समस्या का समाधान बताएं।
चलिए, बहुत अच्छी बात है। और वास्तव में पीपल को एक तरीके से वट वृक्ष कहा गया है। पीपल तो उसमें ऑक्सीजन सबसे ज़्यादा रहता है, एक तरह से प्राणदायी नहीं, बिल्कुल काटना नहीं चाहिए। आप उसको उसी रूप में बोलिए, वो पीपल का पेड़ अगर कोई भी व्यक्ति अपने जीवन में, ऐसा कहा जाता है कि 5 या 11 पीपल का पेड़ अपने जीवन में लगाता है उसे बहुत ज़्यादा पुण्य मिलता है। तो वैसे भी आज के समय में पर्यावरण को लेकर बहुत सारी दिक्कतें हैं, तो बिल्कुल आपको कोशिश करना चाहिए कि एक पीपल का पेड़, बड़ा पेड़ है तो बिल्कुल ना काटें, उनसे उनको किसी प्रकार का दिक्कत नहीं होगा। उनको ये बोलिएगा कि पीपल का पेड़ है, यथावत उसे रहने दीजिएगा। उनको एक काम करने के लिए बोलिए, जो भी ले रहे हैं आप अगर बेच रहे हैं तो आप एक काम करिए, पीपल के पेड़ के नीचे शनिवार के दिन शाम के आप सरसों तेल का एक दीपक लगाइए और ये प्रार्थना करिए कि जो भी आपकी दिक्कतें हैं उसमें आपको मदद मिले। क्योंकि कई बार हम लोगों को उपाय बताते हैं तो कहते हैं कि आप पीपल के पेड़ के पास जाकर उपाय करिए, तो यहाँ तो आपके बाउंड्री में पीपल का पेड़ है तो उसे यथावत रहने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं होगा। और जैसा कि आपने कहा कि बेचना चाह रहे हैं और रुका हुआ है, तो बिल्कुल आपके पत्रिका में इस बात का संकेत मिलता है कि आपका जो भी प्रॉपर्टी है उसमें कोई डीलिंग हुआ लेकिन वो थोड़ा रुक रहा है, तो आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए। नवंबर 2022 पार करने के बाद आपका मकान, ज़मीन या मकान अपने आप बिक जाएगा, उसकी बिल्कुल चिंता मत करिए। आपको ऐसा वहाँ लगता है तो एक काम करिएगा, उस ज़मीन में एक छोटा सा अनार का पेड़ आपको लगाना है, या अनार का पेड़ ना लगा सके तो एक काम करिए, किसी भी मंगलवार के दिन भौम यंत्र, मंगल का यंत्र मार्केट में उपलब्ध है, उसको लाइएगा। मंगलवार के दिन उसको गंगा जल से शुद्धिकरण करिए और शुद्धिकरण करने के पश्चात उसके बाद मंगलवार के दिन में प्रणाम करते हुए उसको ज़मीन में 1 फीट गहराई पे उस मंगल यंत्र को स्थापित कर दीजिए, दक्षिण की दिशा में स्थापित कर दीजिए और 2 अगरबत्ती लगा दीजिए। तो आपका मकान अगर आप या ज़मीन जो भी है बेचने में दिक्कत आ रहा है तो बिल्कुल दिक्कत नहीं आएगा। वैसे भी अक्टूबर नवंबर के बाद ये मकान या ज़मीन आपका बिक जाएगा, तो बिल्कुल निश्चिंत रहिए।
और वैसे भी पेड़ों के लिए कहा जाता है कि पेड़ बेहद ज़रूरी है हमारे जीवन के लिए, और एक पेड़ जो बड़ा पेड़ होता है वो एक दिन में 4 लोगों को ऑक्सीजन देता है और एक साल में 21 किलो CO2 को वो अपने अंदर ग्रहण करता है। ऐसे में आप समझ सकते हैं कि पेड़ की अहमियत कितनी ज़्यादा होती है। बहरहाल आज का चूंकि हमारा विषय है मंगल से संबंधित, मांगलिक दोष से संबंधित, इसलिए आपसे भी हम यही कहेंगे जो भी दर्शक इस वक्त देख रहे हैं कि ऐसे सवाल जो कि मंगल से जुड़े हुए हो, विवाह में जो दिक्कतें आ रही है, मंगल दोष जिसको हम कहते हैं, उससे संबंधित सवाल हो, अगर वो आप पूछे तो बेहतर है, क्योंकि उसका समाधान हम ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं ज्योतिष के माध्यम से। आज का विषय भी हमारा ही है। ऐसे में मंगल को लेकर जो हम बात कर रहे थे, सामान्य से उपाय क्या हो सकते हैं कि मंगल के जो दोष जिसको हम कहते हैं, या जैसे आपने कहा कि मंगल एक पावर का ग्रह होता है, तो इसका जो पावर है कितना नियंत्रित होना चाहिए, कितना कम होना चाहिए, कितना ज़्यादा होना चाहिए, कैसे इसको हम समझें?
जी, बैलेंस होना चाहिए। कोई भी चीज़ें बैलेंस में रहेगा तो काफ़ी अच्छा है। जैसा मान के चलिए कमज़ोर पड़ गया तो आपको दिक्कत कर देगा, अगर ज़्यादा हो गया तो आपको दिक्कत कर देगा। अगर मंगल राहु के साथ हो गया और ज़्यादा तेज हो गया तो विस्फोटक हो जाएगा, एक्सप्लोसिव हो जाएगा। वही मंगल अगर मंगल कम हो गया तो आपको डरपोक बना देगा, ब्लड कम कर देगा। इसी प्रकार से कोई भी चीज़ें बैलेंस रहे तो सबसे अच्छा है। जहाँ तक उपाय का संबंध है तो बिल्कुल डरने की आवश्यकता नहीं है। 100 में अगर देखेंगे तो 30-40% लोग मांगलिक रहते ही हैं, इसमें बहुत ज़्यादा डरने की आवश्यकता नहीं है। तो आपकी पत्रिका मांगलिक है और जिनसे आपका विवाह है उनकी भी पत्रिका मांगलिक है, तो कोई खास दिक्कत नहीं रहता। यहाँ पर जैसा हमने कार्यक्रम में भी आपको जिक्र किया है, मंगल को अगर शनि का सहयोग मिल गया, खासकर किसी की पत्रिका में मंगल सप्तम या अष्टम भाव में बैठा और कहीं ना कहीं शनि की भी दृष्टि उसके ऊपर आ गई या राहु की दृष्टि आ गई, तो वो ज़्यादा घातक होता है। तो खाली मंगल से मत डरिए, आपको यह देखना होगा, आपके पत्रिका में व्यक्तिगत रूप से विश्लेषण करना होगा कि किसी और पाप ग्रह के साथ, खासकर शनि के साथ या राहु के साथ, कई बार सूर्य भी दिक्कत करता है, तो इनके साथ तो नहीं है या इनकी दृष्टि वहाँ नहीं पड़ रही है, इसका उपाय कर लें। और हमने देखा कि घट या वट विवाह कराते हैं तो शादी के पूर्व लड़का हो या युवक हो या युवती हो, उनका झाड़ से विवाह करा के या कुंभ विवाह कराते हैं तो उसमें काफ़ी हद तक हमें लाभ देखने को मिलता है। और पत्रिका को एक बार समझ के अगर करेंगे, पत्रिका अगर खाली मंगल का प्रभाव है और बाकी कोई पाप ग्रह का प्रभाव नहीं है, आपकी पत्रिका में किसी प्रकार का विवाह विच्छेद का योग नहीं है, डाइवोर्स का योग नहीं है, तो बिल्कुल डरने की आवश्यकता नहीं है, आप शादी कर सकते हैं और आपको कोई दिक्कत नहीं आएगा इसमें। जी
एक और कॉलर राजस्थान से सौरभ हमारे साथ जुड़ चुके हैं। सौरभ, बहुत बहुत स्वागत है आपका। क्या सवाल है आपका?
नमस्कार जी।
नमस्कार
17 अक्टूबर 1992,
जी।
17 अक्टूबर 1992
जी
शाम को 7:15, जिला टोंक, राजस्थान।
जी, प्रश्न आपका?
प्रश्न यह है कि मैं लोन लेकर साड़ी की दुकान खोलूं या रेडीमेड की दुकान खोलूं?
अच्छा, साड़ी या रेडीमेड?
लोन लेना मेरे जी, लोन लेकर।
जी, लोन लेकर, ठीक है। पहले तो देखते हैं आपकी पत्रिका में लोन का योग बन ही रहा है या नहीं बन रहा है। तो इस पत्रिका में देखकर देखिए सकारात्मक परिणाम देखने को मिलता है, तो लोन बिल्कुल आप ले सकते हैं, ले लीजिएगा। हो सकता है कि लोन में 2-3 महीना आगे पीछे आपको हो जाए, हो सकता है कि सितंबर जैसा जुलाई तो आ ही गया है और जुलाई ज़्यादा दिन बचा भी नहीं है, तो 2 से 3 महीने में इस बात का संभावना है, आप बिल्कुल लेके काम कर सकते हैं। और जो आपने कपड़े वगैरह के बारे में कहा है, बिल्कुल आपकी पत्रिका में सकारात्मक है, तो उसका उससे संबंधित काम आपको करना चाहिए। बस जगह को ज़रा अच्छे से देख कर लें, क्योंकि अगर जगह आपका अच्छा नहीं रहेगा तो वहाँ पर थोड़ी सी दिक्कत आ सकता है। पत्रिका में सूर्य भी दबा हुआ है, तो थोड़ा सा कॉन्फिडेंस की भी आपकी पत्रिका में मुझे लगता है कि थोड़ा सा आपके मन में एक डर सा है कि निर्णय लेने में कि मैं करूँ तो प्रॉपर कर पाऊँगा या नहीं कर पाऊँगा।
तो आप बिल्कुल कर पाएंगे, बिल्कुल इसकी डरने की आवश्यकता नहीं है। सूर्य को आप जल देने का प्रयास करें, इससे आपको काफ़ी लाभ मिलेगा। आपकी पत्रिका के हिसाब से जो मैं देख पा रहा हूँ तो यहाँ पर आपको एक काम करना है, एक थोड़ा माणक का अंगूठी आप एक धारण कर लीजिए, तो माणक से एक कॉन्फिडेंस भी आपको आएगा और व्यापार में भी आपको उससे मदद मिलेगा। साथ ही अगर आप एक पत्रिका के हिसाब से पुखराज भी आप धारण कर सकते हैं तो उससे भी आपको लाभ मिलेगा। तो माणक और पुखराज आपको 1 से 2 साल पहनना है और 1 साल 1.5 साल के बाद फिर ज़रूरत पड़ा अगर आपके पत्रिका के हिसाब से तो एक पन्ना भी आप पहन सकते हैं, लेकिन प्रारंभ में पहला माणक पहनिए, 3 से 6 महीने के बाद फिर पुखराज आप ये रत्न धारण करिए, इससे आपको लाभ मिलेगा। तो बिल्कुल चिंता मत करिए। राहु का आपकी पत्रिका में, केतु का, 2 ग्रहों का आप किसी न किसी रूप में आप शांति करा लीजिए तो इससे आपको लाभ मिलेगा। शनि आपकी पत्रिका में अच्छा है तो आपको बिल्कुल लाभ देगा और 2022 में इस बात का संभावना है कि कोई ना कोई व्यापार आप बिल्कुल शुरू कर पाएंगे।
तो व्यापार आप शुरू कर सकते हैं, आप जो सोच रहे हैं उसको आप साकार कर सकते हैं, बस ज़रूरत है इन उपायों का पालन करने की। बहरहाल, लेकिन मंगल को लेकर हम बात कर रहे हैं, ऐसे में मांगलिक दोष को लेकर ये भी कहा जाता है, कई तरह की भ्रांतियां हैं कि एक उम्र के बाद 29-30 साल कोई उम्र ऐसी होती है जिसके बाद मंगल का जो दोष है वो अपने आप समाप्त हो जाता है। ये बात कितनी सच है और क्या इसके लिए ऐसा कुछ प्रावधान है, ऐसे कुछ विधि विधान है जिससे कि इसको हम इसी उम्र से पहले समाप्त कर सकते हैं?
बहुत ही अच्छा प्रश्न किया और अक्सर इस तरह का आता है लोगों के मन में कि 28 साल पार हो गया, मेरा मंगल खत्म हो गया। देखिए, मंगल का उम्र ज्योतिष शास्त्र में 28 साल कहा गया है, इसलिए इस तरह की चीज़ें सामने आई। 28वें साल तक मंगल का प्रभाव थोड़ा ज़्यादा देखने को मिलता है, ऐसा नहीं कि इसके बाद भी इसका प्रभाव नहीं रहता। अगर बहुत स्पष्ट हमने अपने कार्यक्रम में किया कि मंगल को शनि या राहु का या किसी पाप ग्रह का अगर संयोग मिल जाता है तब जाकर वो ज़्यादा घातक हो जाता है। तो अगर आपकी पत्रिका में सप्तम भाव पर मंगल की दृष्टि के साथ साथ शनि या राहु की दृष्टि है तो ही वो ज़्यादा घातक होगा, सिर्फ मंगल आपको ज़्यादा नुकसान नहीं करता। तो 28 वर्ष का जो संबंध है, संदर्भ है, इसमें ज़्यादा डरने की आवश्यकता नहीं है, बाद में भी दिक्कत करता है। ऐसा नहीं कि आपकी पत्रिका में 28 साल पार हो गया और बहुत सारे लोगों को हमने देखा अब तो मेरा 28 साल पार हो गया, मैं किसी से भी विवाह कर लूँ क्या। तो आपको यह देखना है कि आपकी पत्रिका में मंगल पाप ग्रहों के साथ में है या नहीं, दृष्टि है या नहीं। दूसरा, जिससे आपका विवाह होने वाला है, क्या वहाँ पर भी मंगल की स्थिति कैसी है, वहाँ पर भी सप्तम भाव पाप पीड़ित है या नहीं। कि कई बार हम पत्रिका में देखते हैं कि 30 गुण मिल रहा है, 28 गुण मिल रहा है, 32 गुण मिल रहा है, फिर भी डाइवोर्स हो जाता है। फिर लोग ऐसा कहते हैं कि हमारा डाइवोर्स क्यों हुआ। तो आपकी पत्रिका में विवाह विच्छेद का योग बना रहता है, उसका मंगल से कोई संबंध नहीं है। मंगल ना भी हो तो भी आपका विवाह विच्छेद हो सकता है। तो सबसे पहले तो यहाँ यह देखना होगा कि आपके पत्रिका में शादी का घर कितना अच्छा है, कितना बिगड़ा हुआ है। अगर शादी का घर बिगड़ा हुआ है तो आप मांगलिक हो या ना हो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, इसलिए मंगल को लेकर ऐसे डरने की आवश्यकता नहीं है। बिल्कुल मंगल पावरफुल ग्रह है, तो वो क्या करता है, जैसा आपकी पत्रिका में मंगल है तो थोड़ा एग्रेसिव बना देता है, तो थोड़ा आप निर्णय लेने वाले बन जाते, थोड़ा सा लड़ने वाले बन जाते, मतलब आगे लड़ना मतलब मेरा कहने का तात्पर्य यह है कि कोई भी चीज़ में डिसीजन लेने वाले थे। इसके विपरीत मान लीजिए बुध या कोई ऐसा ग्रह बैठा हुआ है तो व्यक्ति क्या करता है, चीज़ों को खींचता है।
बगैर पति पत्नी के बीच में बहुत सारी दिक्कतें, लेकिन वो निर्णय नहीं लेता और खींचता रहता। लेकिन मंगल वालों के साथ ये है कि वो निर्णय ले लेते हैं, इसलिए कई बार ऐसा देखा गया कि विवाह में विच्छेद आता। लेकिन जब तक मंगल को किसी और पाप ग्रह का सहयोग नहीं मिलेगा, आपके पत्रिका में विवाह विच्छेद का योग नहीं आएगा। बिल्कुल डरने की आवश्यकता नहीं है और मंगल को एक पॉजिटिव रूप में लीजिए, सकारात्मक रूप में लीजिए। और जिनका मंगल अच्छा है वो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल रहते हैं। IAS, हमने तो देखा IAS IPS जैसे लोग भी मंगल प्रधान लोग बनते हैं।
बिल्कुल
जी।
बिल्कुल, जाहिर तौर पर मंगल का जिस तरह से एक हवा बना हुआ है या जो नेगेटिविटी मंगल को लेकर है, वो आज हमने जाना कि कैसे मंगल जो है एक बहुत ही अच्छा ग्रह के तौर पर हम उसको देख सकते हैं, पॉजिटिविटी के तौर पर देख सकते हैं, पॉजिटिव ग्रह के तौर पर देख सकते हैं। मंगल के जो सकारात्मक पहलू है वो हम देख सकते हैं, उससे जीवन में बदलाव भी आते हैं और अच्छे बदलाव आते हैं। लेकिन आज हमारे साथ बहुत सारे कॉलर भी जुड़े, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए नागेश्वर राव जी, और बहुत धन्यवाद हमारे कॉलर्स का भी हमारे साथ जुड़ने के लिए। उम्मीद करते हैं कि उनके जो सवाल थे उनका समाधान ज्योतिष के माध्यम से आज हम दे पाए होंगे। इसी के साथ ज्योतिष समाधान में आज के लिए इतना ही। ताज़ा खबरों के लिए, अपडेट्स के लिए आप बने रहिए INH 24x7 के साथ। नमस्कार।